हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग और स्वागत है आपका Government Schemes की सीरीज़ में। यह पार्ट 30 वीडियो है और इसके पहले हम लोगों ने ऑलरेडी 29 वीडियोस में बहुत सारे मिनिस्ट्रीज़ को डिस्कस कर लिया है, उसके रिलेटेड जो भी स्कीम्स हैं उनको भी डिस्कस कर लिया है। तो इस वीडियो में हम लोग मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन को फिनिश करने वाले हैं। पिछले वीडियो में हम लोगों ने डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन को देखा था और इस वीडियो में हम लोग डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट को देखेंगे और इसमें टोटल छः स्कीम्स रहेंगे, तो वो छः स्कीम को हम लोग एक एक करके कवर करने वाले हैं। तो पहले मैं आपको बता देता हूँ कि कौन से कौन से स्कीम्स हैं। तो सबसे पहले हम लोग DARPAN को देखेंगे, फिर इसके अलावा हम लोग Sampoorna Bima Gram Yojana देखेंगे, फिर Deen Dayal Sparsh Yojana, उसके बाद Cool EMS Service, फिर MyGov और एंड में हम लोग PRADHAN MANTRI GRAMIN DIGITAL SAKSHARTA ABHIYAN को देखेंगे। तो ये छह स्कीम को हम लोग एक एक करके कवर करने वाले हैं और इसके बाद जब हम लोग वीडियो के एंड में हम लोग एक क्वेश्चन भी रहेगा एमसीक्यू का, उसको भी हम लोग देखेंगे और उसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में करना है, ठीक है। और सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, तो सबसे पहले हम लोग पिछली वीडियो में जो क्वेश्चन था उसको डिस्कस करेंगे एक पहली बा-, पहली बात, और उसके बाद उसके आंसर को देखेंगे कि वो आंसर कौन सा है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं जो नए सब्सक्राइबर्स हैं उनके लिए बोलना चाहूँगा कि इस वीडियो में और इस जो सीरीज़ चल रही है इसमें स्कीम्स में हम लोग सिर्फ विजन के डॉक्यूमेंट को कवर नहीं करते हैं, हम लोग विजन के डॉक्यूमेंट के अलावा इनसाइट, Raus और Shankar के डॉक्यूमेंट को भी कवर करते हैं। तो अगर आप इन विजन के डॉक्यूमेंट को नहीं भी पढ़ रहे हैं और बाकी तीनों डॉक्यूमेंट में से किसी एक को भी पढ़ रहे हैं तो उस केस में भी आपके लिए यह बहुत, यह जो सीरीज़ है यह रेलिवेंट है, तो आप इसको ज़रूर देखें क्योंकि आपका चार सोर्सेज से जो है स्कीम्स कवर हो रहा है और आपको फिर कहीं से पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो और सबसे पहले जो पिछली वीडियो में हम लोगों ने क्वेश्चन देखा था उसको डिस्कस करते हैं। तो पिछले वीडियो में जो हमारे पास क्वेश्चन था वो था कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स और यहाँ पे तीन स्टेटमेंट्स दिए गए थे। पहला स्टेटमेंट है national broadband mission will provide broadband access to all villages by 2024। तो हम लोगों ने लास्ट वीडियो में ही देखा था कि जो नेशनल ब्रॉडबैंड मिशन है उसका कट ऑफ डेट या कट ऑफ ईयर आप कह सकते हो 2022 है, ठीक है। तो एक्सेस जो देने वाला है सारे विलेजेस बाई 2022, तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। अब यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि क्वेश्चन में इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है, तो चूंकि पहला स्टेटमेंट गलत हो गया तो यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, बी और डी में से कोई ऑप्शन होगा, क्योंकि ए और सी में पहला ऑप्शन नहीं है तो इस कारण से ए और सी जो है एलिमिनेट हो गया, ठीक है। अब सेकंड ऑप्शन आप नहीं भी चेक कर सकते हो क्योंकि हम लोग जानते हैं कि, अ, सेकंड ऑप्शन ऑलरेडी यहाँ प्रेजेंट है, बी में भी है और डी में भी है, पर फिर भी हम लोग देखेंगे तो national broadband mission gives emphasis on three principles of universality, affordability and reliability. तो यहाँ पे दोनों ठीक है, यूनिवर्सैलिटी और अफोर्डेबिलिटी बिल्कुल सही है, पर रिलायबिलिटी की कोई बात नहीं कही गई थी, वहाँ पे क्वालिटी की बात कही गई थी, ठीक है। तो इस कारण से सेकंड स्टेटमेंट भी गलत हो गया, तो हम लोगों ने हम यहाँ पे एलिमिनेट नहीं कर सकते क्योंकि दोनों में प्रेजेंट है। अब थर्ड स्टेटमेंट अगर आप देखिएगा तो Bharat net project will provide broadband connectivity to urban as well as rural areas through optical fibre network. अब यहाँ पे एक कैच ये है कि यह जो भारत नेट Project है यह ग्राम पंचायत को प्रोवाइड करने वाला है, ठीक है, न कि अर्बन एंड रूरल एरियाज। तो यहाँ पे दोनों को कवर नहीं करने वाला है, सिर्फ ग्राम पंचायत को कवर करना है और 2.5 ग्राम पंचायत, 2.5 लाख ग्राम पंचायत को कवर करना है। तो इस कारण से अगर आप देखोगे तो ये जो पर्टिकुलर एरिया पार्ट जो एडेड है यहाँ पे urban as well as rural areas, ये गलत है। अब इस कारण से थर्ड स्टेटमेंट भी गलत हो गया। तो अब आप सीधे से बी एलिमिनेट करके D option that is one two and three को आप आंसर को मार्क कर सकते हो, और जिन लोगों ने डी ऑप्शन आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। ठीक है, और मेरे ख्याल से आपको जिस तरह से मैं एक्सप्लेन करके बताता हूँ और जिस तरह से मैं आपको अप्रोच बताता हूँ उससे भी आइडिया लग जाता होगा कि आप एमसीक्यूज़ को किस तरह से अप्रोच करने वाले हो, क्योंकि एलिमिनेशन टेक्निक आप चाहो तो हर क्वेश्चन में लगा सकते हो और उसके बेसिस पे आपको बहुत ज़्यादा आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आने वाली है क्वेश्चन को सॉल्व करने में। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग सीधे स्कीम्स का डिस्कशन शुरू करते हैं। तो इस वीडियो का जो सबसे पहला हमारा स्कीम है, जो कि हम लोग डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट में अब आ चुके हैं, तो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट का पहला स्कीम जो है वो DARPAN है, और DARPAN एक एक्रोनिम है, इसको आप बिल्कुल ध्यान में रखिएगा। तो सबसे पहले एक्रोनिम का फुल फॉर्म देखते हैं। तो फुल फॉर्म है digital advancement of rural post office for a new India. ठीक है, वापस से मैं रिपीट करता हूँ, digital advancement of rural post office for a new India. तो यहाँ पे अगर आप इसको इसके फुल फॉर्म को ही पढ़ोगे तो आपको बहुत सारा कुछ आइडिया लग जाएगा। ठीक है, तो यहाँ डिजिटल एडवांसमेंट्स एडवांसमेंट्स की बात की जा रही है। तो डिजिटल एडवांसमेंट क्या हो गया, तो इंप्रूवमेंट इन टेक्नोलॉजी आप कह सकते हो, या फिर जो नई IT IT technology है उसको इंप्लीमेंट करने का काम रूरल पोस्ट ऑफिसेज में। ठीक है, तो यहाँ से आपको समझ में आ रहा है कि रूरल पोस्ट ऑफिसेज जो है वो प्राइमरी फोकस रहने वाला है, और फॉर अ New India, तो एक नया इंडिया क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है। अब यहाँ पे यह DARPAN Project है, ठीक है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। तो अब हम यहाँ पे फीचर्स देख लेते हैं। तो फीचर्स में सबसे पहली पॉइंट जो यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया हुआ है वह है कि यह क्वालिटी ऑफ सर्विस को इंप्रूव करने का काम करेगा। ठीक है, चलिए ठीक है, बिल्कुल सही। अब आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे बताया जा रहा है फाइनेंशियल इंक्लूजन का भी यहाँ पे एक अचीव करने का एक पॉइंट है। अब फाइनेंशियल इंक्लूजन कौन से एरिया का, तो जो भी अनबैंक्ड रूरल पॉपुलेशन है वहाँ तक फाइनेंशियल इंक्लूजन को पहुँचाने का काम करना यह जो पर्टिकुलर स्कीम DARPAN Project करने वाली है। अब हम लोगों ने कल जब इसको डिस्कस किया था, जो आपको डिपार्टमेंट्स को डिस्कस किया था, तो वहाँ पर हम लोगों ने देखा था कि डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट का रीच जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी बड़े एरिया में है और ऑलमोस्ट जो रिमोट एरियाज़ हैं और रूरल एरियाज़ है वहाँ पे भी पहुँचा हुआ है। मतलब अगर आपको वहाँ पे टेलीफोन की कनेक्टिविटी भले ना मिले, पर आपको डिजिटल पोस्ट that is यहाँ पे सॉरी डिजिटल नहीं, डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट जो है उसकी पहुँच जो है वो हर एक एरिया में आपको मिल जाएगी, इवन रिमोटेस्ट एरिया में भी। ठीक है, तो इससे आप समझ सकते हो कि इनका रीच काफ़ी ज़्यादा है और इस कारण से अगर ये फाइनेंशियल इंक्लूजन अगर करने की कोशिश करेंगे तो इनका रीच ऑब्वियसली ज़्यादा होगा और एक तरह से कहा जा सकता है कि यूनिवर्सल फाइनेंशियल इंक्लूजन हम लोग करवा सकते हैं इस डिपार्टमेंट के थ्रू। ठीक है, तो और, और पर्टिकुलरली इस स्कीम के थ्रू। तो ये पहला हम लोगों ने फीचर देख लिया। सेकंड पार्ट अगर आप देखो यहाँ पे, तो यहाँ बताया जा रहा है कि हम लोग जानते हैं कि बहुत सारे प्रोजेक्ट्स का IT modernisation चल रहा है, तो उन्हीं में से यह भी एक Project है कि IT modernisation का, जिसमें होगा क्या कि लो पावर टेक्नोलॉजी सॉल्यूशंस को इस्तेमाल किया जाएगा, जिससे ईच ब्रांच पोस्ट मास्टर को इंप्लीमेंट करके वहाँ पे फैसिलिटी को प्रोवाइड किया जा सके। ठीक है, अब लो पावर टेक्नोलॉजी सॉल्यूशंस क्या हो गया, तो ऑब्वियसली इस तरह के सॉल्यूशंस होंगे, इस तरह के टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल किया जाएगा जिससे मतलब इवन स्मॉलेस्ट जो ब्रांचेज हैं वहाँ पे इसको इम्प्लीमेंट किया जा सके, ठीक है। अब यहाँ का इसका बेनिफिट क्या होने वाला है, तो अगर ईच ब्रांच पोस्ट मास्टर के पास यह टेक्नोलॉजी पहुँचेगी लो पावर वाली, तो इससे होगा क्या कि अराउंड 1.2929, ठीक है, 1.29 रूरल लाख ब्रांचेज जो हैं, ब्रांच पोस्ट ऑफिस जो हैं, एक तरह से वो फ़ायदेमंद हो जाएंगे, उनको फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। तो देख रहे हैं हम लोग कि रूरल एरिया में कितना ज़्यादा इंपैक्ट पड़ने वाला है इस IT modernisation project जो कि DARPAN project है। अब आखिरी पॉइंट यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया हुआ है वह है कि DARPAN PLI एप्लीकेशन भी एक आया था, अभी हाल फिलहाल में ही लॉन्च हुआ है। अब ये DARPAN PLI एप्लीकेशन का क्या काम है, तो इसका काम रहेगा कि यह seamless collection of premium for postal life insurance, तो पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस PLI का फुल फॉर्म यहाँ आ गया, और उसके अलावा rural postal life insurance policies, ठीक है। तो अब पहले हम लोगों ने पहली चीज़ तो देख ली कि DARPAN project में क्वालिटी ऑफ सर्विस इंप्रूव किया जा रहा है, फाइनेंशियल इंक्लूजन पहुंचाने का काम होगा, IT modernisation भी हो रहा है। अब यहाँ पे आखिरी पॉइंट में यही चीज़ है कि ये जो एप्लीकेशन है PLI वाली, इसमें हम लोग एक तरह से प्रीमियम कलेक्शन भी कर रहे हैं लाइफ इंश्योरेंस का, ठीक है। तो कौन से कौन से लाइफ इंश्योरेंस हो गए, तो पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस जिसको PLI बोलते हैं, और rural postal life insurance policies जिसको RPLI बोलते हैं। तो हम देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा खासा रीच है इस पर्टिकुलर स्कीम का, और विजन के डॉक्यूमेंट में सिर्फ इतना ही इन्फॉर्मेशन है। तो अब हम लोग Shankar के डॉक्यूमेंट में देखते हैं कि एक्स्ट्रा क्या दिया हुआ है। तो Shankar के डॉक्यूमेंट को अगर आप गौर से देखिएगा तो यहाँ पे भी वही है, उन्होंने पहली चीज़ तो एक एक्रोनिम का फुल फॉर्म दिया है, that is digital advancement of rural post office for a new India, ठीक है, that is DARPAN। और यहाँ पे इसका रियलाइजेशन वही करने वाला है कि फाइनेंशियल इंक्लूजन करेगा अनबैंक्ड पॉपुलेशन का, रूरल वाले का। अब आगे यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं कि यह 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 project जो है यह डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट का रीच को भी बढ़ाएगा और लो कॉस्ट जो हम लोगों ने देखा था ऊपर low power technology solution provide करेगा। अब कहाँ होगा, तो जो भी ब्रांच पोस्ट ऑफिसेज है वहाँ पे। अब इससे होगा क्या, तो इससे जो है हम लोग देख सकते हैं कि इंक्रीज होगा ट्रैफिक का, किसका, तो फाइनेंशियल रेमिटांसेस बढ़ जाएंगे, सेविंग्स अकाउंट्स खोलने में बढ़ जाएंगे, फिर rural post office life insurance का कवरेज भी बढ़ जाएगा और कैश सर्टिफिकेट्स भी ईजिली प्रोवाइड किया जा सकता है। तो ये हमारे पास एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन हो गया। ये वाला पॉइंट हम लोगों ने देख लिया था लो पावर टेक्नोलॉजी वाला। और आखिरी चीज़ आप देख सकते हैं कि इसी जो एप्लीकेशन है, जो कि एक तरह से ऊपर आप कह सकते हो DARPAN PLI एप्लीकेशन है, उसके थ्रू क्या होगा कि जो भी सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स हैं उसका रीइंबर्समेंट भी हो जाएगा। अब सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स में सबसे इंपॉर्टेंट तो मनरेगा आता है, ओल्ड एज पेंशन हो गया और इवन डीबीटीज, ठीक है। तो हम देख सकते हैं कि यह फाइनेंशियल इंक्लूजन का जो एक तरह से कॉन्सेप्ट यहाँ पे इंप्लीमेंट करने की बात आ रही है, तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ये जो छोटे छोटे मतलब सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स हैं इसके छोटे छोटे एरियाज में भी प्रोवाइड करने का बहुत अच्छा खासा एक उम्दा एक अपॉर्चुनिटी आ जाता है, ठीक है। तो हम लोगों ने DARPAN को Shankar से भी देख लिया। अब हम लोग देख लेते हैं कि इसको Raus में क्या दिया है एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन। तो आप यहाँ पे Shankar का जो हम लोगों ने ऊपर डिस्कस किया और Raus का देखोगे तो बिल्कुल same to same copy paste है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग को Raus में कुछ एक्स्ट्रा एडिशनल इन्फॉर्मेशन चूंकि नहीं है तो हम लोग सीधा क्या काम करेंगे, इसको एक तरह से इग्नोर करते हैं और हम लोग जो नेक्स्ट हमारा स्कीम है that is Sampoorna Bima Gram Yojana, इस पर शिफ्ट करते हैं।
तो हमारा जो नेक्स्ट स्कीम डिस्कशन होगा जिसका वो है Sampoorna Bima Gram Yojana. अब Sampoorna Bima Gram Yojana से आप थोड़ा गेस कर सकते हैं, संपूर्ण is total, Bima is insurance, Gram is village and Yojana, ठीक है। तो आपको मेरे ख्याल से नाम से भी समझ में आ चुका होगा। अब हम लोग इसको डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे तीन फीचर्स दिए हुए हैं। तो तीन फीचर्स में सबसे पहली चीज़ जो इसका ऑब्जेक्टिव बताया हुआ है कि इसका काम क्या होगा, तो यह जो लोग भी रूरल एरियाज़ में रह रहे होंगे कंट्री के, उनको एक तरह से affordable life insurance services provide करने का काम करेगा यह पर्टिकुलर स्कीम, ठीक है। तो आप फिर से आपको मैं रिपीट करके बताता हूँ कि इसका जो एम है इस स्कीम का, यह लाइफ इंश्योरेंस सर्विसेज को प्रोवाइड करेगा एट अफोर्डेबल रेट, और किनको, तो जो लोग, जो लोग, जो कि जो लोग या फिर कह सकते हो जो पीपल आप रूरल एरियाज में रह रहे हैं कंट्री के, उनको देगा। अब यह कैसे देने वाला है, तो ऑब्वियसली पोस्टल नेटवर्क को यूज़ करके, ठीक है। तो हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि पोस्टल नेटवर्क का जो रीच है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो इसी, इसी रीच को इस्तेमाल करके affordable life insurance services provide करने का काम किया जाएगा, ठीक है, और रूरल एरियाज़ में किया जाएगा। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, इसको ध्यान में रखिएगा। अब आप सेकंड पॉइंट पे आ सकते हैं। तो यहाँ बताया जा रहा है कि यह आइडेंटिफाई करेगा एटलीस्ट एक विलेज को, एक विलेज को आइडेंटिफाई करेगा कौन से एरिया में, तो revenue district of the country में एक विलेज को आइडेंटिफाई करेगा एटलीस्ट, ठीक है। मिनिमम यहाँ पे बताया गया है, मैक्सिमम नहीं, मैक्सिमम कितने भी हो सकते हैं। तो एक विलेज को तो करेगा ही करेगा। और इस यह जो एक विलेज है इसमें यह एक क्राइटेरिया है कि मिनिमम हंड्रेड हाउस होल्ड होनी चाहिए, ठीक है। अगर हंड्रेड हाउस होल्ड नहीं है तो फिर वो विलेज को मेरे ख्याल से क्लब करके करेंगे ये, ठीक है। तो आगे यहाँ पे यहाँ पे वही बताया गया है कि एटलीस्ट एक विलेज को यहाँ पे आइडेंटिफाई करे किया जाएगा जिसमें हंड्रेड हाउस होल्ड होंगे मिनिमम, और ये रेवेन्यू डिस्ट्रिक्ट में आइडेंटिफाई किया जाएगा। और इस डिस्ट्रिक्ट में कोशिश किया जाएगा इस विलेज में कि जितने भी मतलब हाउस होल्ड्स हैं उनको कवर किया जाए with minimum one R P L I, that is rural postal life insurance policy, ठीक है, सारे हाउस होल्ड्स में यहाँ पे बात आ रही है, ठीक है। तो अब आ गई बात कि फिर से आपको मैं एक बार अच्छे अच्छे से एक्सप्लेन करके बताता हूँ, क्योंकि यहाँ थोड़ा कॉम्प्लेक्स तरीके से लिखा है। तो यहाँ पे है कि कोई भी रेवेन्यू डिस्ट्रिक्ट आप ले लीजिए, वहाँ पे एटलीस्ट एक डिस्ट्रिक्ट को तो उनको करना ही है, उसमें मिनिमम हंड्रेड हाउस होल्ड होने चाहिए। और वहाँ पे जो भी जो भी विलेज मिलेगा तो वहाँ पे क्या करेंगे कि ऑल हाउस होल्ड को कवर करने की कोशिश करेंगे और हर हाउस होल्ड में कम से कम एक rural post rural postal life insurance policy को प्रोवाइड करने का काम करेंगे, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आपको ये समझ आ गया होगा। अब थर्ड पॉइंट पे आते हैं, तो ऑल विलेजेस अंडर संसद आदर्श ग्राम योजना, संसद आदर्श ग्राम योजना के अंदर में जितने भी विलेजेस हैं उनको कवर करना है यहाँ पे। और यहाँ बताया जा रहा है कि इस स्कीम को ही यूज़ करके संसद आदर्श ग्राम को एक तरह से कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे Sampoorna Bima Gram Yojana एक तरह से बीमा में, ठीक है। तो मतलब पूरी तरह से आप कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे कि इस पर्टिकुलर स्कीम को इस्तेमाल करके उस उस पर्टिकुलर आपको ग्राम में या प्रोवाइड करने का काम करेंगे कि किस तरह से उसमें इंश्योरेंस हम लोग ईजिली प्रोवाइड कर पाएँ और हर एक हाउस होल्ड में प्रोवाइड करें, ठीक है। तो आपको मेरे ख्याल से यहाँ पे समझ में आ गया होगा, विजन में थोड़ा कॉम्प्लेक्स तरीके से लिखा है पर फिर भी ठीक है। अब आप नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं कि Shankar के डॉक्यूमेंट में क्या दिया हुआ है एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन। तो Shankar के डॉक्यूमेंट में अगर आप देखिएगा तो वही सारी चीज़ें हैं कि रूरल पीपल को अफोर्डेबल लाइफ इंश्योरेंस प्रोवाइड कराना, यह हो गया इसका मेन ऑब्जेक्टिव।
इसके बाद इस स्कीम में क्या होगा कि मतलब रेवेन्यू जो भी है, रेवेन्यू डिस्ट्रिक्ट है, रेवेन्यू डिस्ट्रिक्ट में एटलीस्ट वन विलेज को दिया जाएगा और उसमें हंड्रेड हाउस होल्ड मिनिमम क्राइटेरिया है और वहाँ पे जो भी हाउस होल्ड होंगे एक हाउस होल्ड में एटलीस्ट आपको एक पर्सन को तो rural postal life insurance policy दिया जाएगा। अब कवरेज जो है यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो भी आइडेंटिफाइड विलेज होंगे यहाँ पे ऑल हाउस होल्ड को कवर करना यह प्राइमरी ऑब्जेक्टिव होगा, मतलब सारे हाउस होल्ड में एटलीस्ट आपको एक तो rural postal life insurance policy देना ही है। और आखिरी में यहाँ पे हम देख सकते हैं बताया जा रहा है कि संसद आदर्श ग्राम योजना के अंदर में जितने भी विलेजेस होंगे उनको कवर करना इस स्कीम का काम है। ठीक है, अब हम लोग आगे देखते हैं कि आखिर Raus में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन क्या है। तो Raus में बिल्कुल सेम डेटा ही दिया हुआ है, कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो इसको हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे। और अब हम लोग सीधे से जंप करेंगे जो हमारा नेक्स्ट स्कीम है that is Deen Dayal Sparsh Yojana, उसको देखते हैं। तो इसके बाद जो नेक्स्ट स्कीम हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वह है Deen Dayal Sparsh Yojana. अब यहाँ पे स्पर्श जो है यह भी एक एक्रोनिम है, तो इसको भी आपको ध्यान रखना है। तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे वही लिखा है कि स्पर्श क्या है, तो Sparsh stands for scholarship for promotion of aptitude and research in stamps as a hobby. ठीक है, तो आपको यह याद रखना है जहाँ पे भी आपको स्पर्श समझ में आए, यहाँ पे आए अगर अगर स्कीम्स के फॉर्म में, तो स्पर्श से स्पर्श में जो एक जो आखिरी वाला एस है यह स्टैम्प से रिलेटेड है, या फिर आप कह सकते हो कि स्पर्श का मतलब जैसे आप स्टैम्प्स को स्पर्श कर सकते हो तो उसी चीज़ को यहाँ पे आप इस तरह से रिलेट करके याद कर सकते हो, क्योंकि स्पर्श के बेसिस पे आपको याद नहीं हो पाएगा कि यह किस पर्टिकुलर एरिया से रिलेटेड है। तो यहाँ पे वही है कि स्पर्श का फुल फॉर्म हम लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, scholarship for promotion of aptitude and research in stamps as a hobby. ठीक है, अब आगे सेकंड पॉइंट यहाँ पे देख सकते हैं कि यह एक पैन इंडिया स्कीम है जिसको गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है, तो इसको ध्यान में रखने की ज़रूरत है। आगे यहाँ पे बताया गया है कि यह गवर्नमेंट ने इसलिए लॉन्च किया गया है जिससे हम लोग जो पोस्टल स्टैम्प्स का कलेक्शन है और स्टडी है उसमें लोगों का जो भी स्टूडेंट्स हैं या जो भी बच्चे हैं उनका रुझान बढ़ा सकें, मतलब उनका इंटरेस्ट बढ़ा सकें। ठीक है, तो ये पैन इंडिया स्कीम हो गया और यहाँ पे गवर्नमेंट ने इसलिए लॉन्च किया जिससे हम लोग पोस्टल स्टैम्प्स का कलेक्शन और स्टडी में एक तरह से इंटरेस्ट जगा सकें। आगे यहाँ पे बताया गया है कि इसमें एनुअल स्कॉलरशिप मिलता है जो कि सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का है, और यह कौन से बच्चों को मिलेगा, तो जो स्टैंडर्ड सिक्स से लेके नाइन्थ तक में होंगे। और यहाँ पे कंडीशन भी है कि उनको मिलेगा जिनका अकेडमिक रिकॉर्ड अच्छा हो और साथ के साथ philately as a hobby through एक तरह से इंप्लीमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे कि फिलाटली एज अ हॉबी जिनका एक तरह से परस्यूएंस है जो कि परस्यू कर रहे हैं। ठीक है, तो ये आप समझ सकते हो यहाँ पे कि दो कंडीशन हो गए, सिक्स थाउजेंड रुपीज़ जो है वो एनुअल स्कॉलरशिप मिलेगा, स्टैंडर्ड सिक्स से लेकर नाइन तक वाले चिल्ड्रन रहेंगे और उनका जो मतलब कंडीशन ये रहेगा कि उनका गुड एकेडमिक रिकॉर्ड होना चाहिए और फिलाटली को एज अ हॉबी वो परस्यू कर रहे हों। ठीक है, अब फिलाटली मैंने आपको कल ऑलरेडी पूछ लिया था और मैं पता चल गया होगा कि stamp collection as a hobby को ही फिलाटली बोलते हैं। अब आगे यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें जो सिलेक्शन होगा इसको एनुअल स्कॉलरशिप में जो जीतेंगे जिनको अवार्ड मिलेगा वो एक कॉम्पिटिटिव सिलेक्शन प्रोसेस द्वारा होने वाला है इन ऑल पोस्टल सर्कल्स। अब आप कमेंट सेक्शन में हम, कल हम लोगों ने डिस्कस किया था नंबर ऑफ पोस्टल सर्कल्स, तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए कि कितने पोस्टल सर्कल्स हैं। ठीक है, और एक एडिशनल स्पेशल पोस्टल सर्कल है तो उसका भी नाम आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए।
तो यहाँ पे इतनी ही इन्फॉर्मेशन हमारे पास विजन के डॉक्यूमेंट में थी। अब हम लोग देखते हैं कि Shankar के डॉक्यूमेंट में क्या एडिशनल इन्फॉर्मेशन है। तो बिल्कुल सेम टू सेम यहाँ पे स्पर्श का इन्होंने फुल फॉर्म दिया है, that is scholarship for promotion of aptitude and research in stamps as a hobby, ये हो गया। और ये पैन इंडिया स्कीम है, तो ये हमारे हम लोगों ने एक्रोनिम का फुल फॉर्म देख लिया। पैन इंडिया स्कीम है जिसमें स्कॉलरशिप प्रोग्राम होगा जो कि सिक्स टू नाइन क्लास के बच्चों के लिए दिया जाएगा जिनका गुड अकेडमिक रिकॉर्ड हो और फिलाटली को एज अ हॉबी वो परस्यू कर रहे हों। अब नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे बताया गया है कि यह जो इवैल्यूएशन होगा ये कौन से बेसिस पे होने वाला है। तो इवैल्यूएशन जो है वो Project वर्क एक दिया जाएगा फिलाटली पे और उसी पे रिलेटेड Project वर्क का इवैल्यूएशन किया जाएगा और उसके अलावा एक क्विज भी कंडक्ट कराया जाएगा, मतलब फिलाटली क्विज जो है वो हर सर्कल में कंडक्ट कराया जाएगा और उसमें कैसा परफॉर्मेंस है उसके बेसिस पे अवार्ड जो है स्कॉलरशिप का वो दिया जाएगा। ठीक है, तो ये काफ़ी अच्छा खासा स्कीम है और हम समझ सकते हैं कि यह अगर सही से इंप्लीमेंट हो तो काफ़ी अच्छा खासा इंटरेस्ट जगाएगा बच्चों में पोस्टल स्टैम्प कलेक्शन से रिलेटेड, that is philately. ठीक है, तो अब हम लोग नेक्स्ट स्कीम जो हमारा है Cool EMS Service उस पर चलते हैं। तो इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट स्कीम है वह Cool EMS Service है। Cool EMS Service में ईएमएस का फुल फॉर्म होता है एक्सप्रेस मेल सर्विस। ठीक है, अब यह ये जो Cool EMS Service है यह एक वन वे सर्विस है फ्रॉम जापान टू इंडिया। ठीक है, तो ये पॉइंट याद रखिएगा कि फ्रॉम जापान टू इंडिया एक वन वे सर्विस है। अब इसमें होगा क्या, तो इसमें जो कस्टमर्स होंगे इंडिया में वह चाहें तो वह जापानीज फूड आइटम्स को पर्सनल यूज़ के लिए इंपोर्ट करा सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पर बताया गया है कि यह जो आइटम्स को इम्पोर्ट कराया गया जाएगा इसको अलाउ किया गया है इंडियन रेगुलेशंस द्वारा। ठीक है, तो मेरे ख्याल से आपको यहाँ समझ समझ आ गया होगा, वन वे सर्विस है जिससे हम लोग जापान से इंडिया हम लोग फूड आइटम्स जो जापानीज फूड आइटम्स है उसको पर्सनल यूज़ के लिए मंगा सकते हैं और ये है जो इंडियन रेगुलेशन है उसके अंदर अलाउड है। सेकंड पॉइंट यहाँ पे बताया जा रहा है कि यह सिर्फ दिल्ली में अवेलेबल रहेगा, मतलब ऑल ओवर इंडिया नहीं है, सिर्फ दिल्ली में अवेलेबल है। और यहाँ पे जो फूड आइटम्स हैं इसको कैरी करने का काम जापान पोस्ट करने वाली है in special cool boxes containing refrigerant. और इसमें होगा क्या कि यह जो रेफ्रिजरेंट इसलिए इस्तेमाल किया जा रहा है जिससे जो फूड आइटम्स है उसके क्वालिटी को प्रिजर्व किया जा सके। ठीक है, तो मेरे ख्याल से आपको दोनों पॉइंट जो है बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है और अच्छे से समझ में आगे होगा। यहाँ पे वन वे सर्विस है फ्रॉम जापान टू इंडिया, ये आप बिल्कुल ध्यान में रखिएगा। ठीक है, तो अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट हमारा जो स्कीम है that is MyGov, उसके ऊपर। तो हमारा जो अगला स्कीम है MyGov, ठीक है, तो यहाँ तक अब MyGov स्टार्ट करने के पहले मैं आपको बताना चाहूँगा Cool EMS Service तक ही आपको विजन के डॉक्यूमेंट में सारे जो स्कीम्स हैं वो मिल जाएंगे। तो मतलब Cool EMS Service जैसे हम लोगों ने डिस्कशन खत्म किया तो विजन का आपका डॉक्यूमेंट यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन से रिलेटेड खत्म हो गया। अब यहाँ पे ये जो दो एक्स्ट्रा और स्कीम है MyGov और PRADHAN MANTRI GRAMIN DIGITAL SAKSHARTA ABHIYAN, यह आपको सिर्फ Raus के डॉक्यूमेंट में मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एडिशनल स्कीम्स भी हैं जो कि विजन में सारी तरह से कंप्लीटेड नहीं है, सब कुछ कवर नहीं है, तो इसके लिए हम लोग को अलग से भी देखना पड़ रहा है। तो अब हम लोग MyGov को देखते हैं। तो MyGov के केस में आप देख सकते हैं कि यह एक यह जो स्कीम है यह एक citizen centric digital collaboration platform है। ठीक है, citizen centric digital collaboration platform है जो कि पीपल को, हर जो लोग भी हैं इस सिटीजन्स हैं उनको एम्पावर करता है कि वह चाहें तो गवर्नमेंट के साथ डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं और इसके अलावा वो गुड गवर्नेंस में कंट्रीब्यूट भी कर सकते हैं। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखोगे तो बहुत सारी बहुत सारे टाइम जो है मतलब मांगा जाता है आपसे, पब्लिक ओपिनियन मांगा जाता है। तो पब्लिक ओपिनियन जो है वो MyGov साइट से ही मांगा जाता है। और यहाँ पे वही है कि आप इसको कह सकते हो कि गवर्नमेंट टू सिटीजन जो कनेक्शन है या एक कनेक्शन क्रिएट करने का काम यह पर्टिकुलर वेबसाइट जो है वो करता है। और यहाँ पे ही आप अपने चाहो चाहे तो अपने राय विचार सब कुछ दे सकते हो, यहाँ पे इंप्लीमेंट कर सकते हो और वही है उसमें से सेलेक्टेड जो आपको एक क्वेरी होगी और जो भी आपका सजेशन होगा वो गवर्नमेंट तक पहुँचता भी है। तो अब यहाँ पे बताया जा रहा है सेकेंड पॉइंट में कि इस वेबसाइट को होस्ट करने वाला कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है, तो नेशनल इन्फॉर्मेटिक्स सेंटर जिसको एनआईसी बोलते हैं, यह इसको होस्ट करने का काम कर रहा है और इसको मैनेज करने का काम कर रहा है। ठीक है, तो MyGov हो गया आपका यहाँ पे डिस्कशन यहाँ पे कंप्लीट। और इसको आप बिल्कुल ध्यान में रखिएगा कि citizen centric digital collaboration platform है। तो अब हम लोग नेक्स्ट हमारा जो स्कीम है उस पर चलते हैं। तो मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन का जो आखिरी स्कीम है वह है PRADHAN MANTRI GRAMIN DIGITAL SAKSHARTA ABHIYAN। तो यहाँ नाम से भी आप समझ सकते हैं कि यह रूरल, एक तरह से रूरल डिजिटल साक्षरता that is आप एजुकेशन का काम कर रहे हैं। तो डिजिटल एजुकेशन अब एक अभियान की तरह है, स्कीम की तरह है और एक तरह से रूरल इंडिया को एजुकेट करने का काम कर रहे हैं डिजिटली। ठीक है, डिजिटली नहीं, यहाँ पे डिजिटल डिजिटल एजुकेशन हम लोग दे रहे हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पे इसका इंप्लीमेंटेशन अगर आप देखिएगा तो कौन कर रहा है, तो कॉमन सर्विस सेंटर्स जो होते हैं वो करने का काम करेंगे एरिया इंप्लीमेंटेशन। अब हम लोग जानते हैं कि कॉमन सर्विस सेंटर्स अगर आप देखोगे तो रूरल एरियाज में यही एकमात्र सोर्स होता है जिसके थ्रू डिजिटल सर्विसेज जो है वो प्रोवाइड किया जा सकता है। तो ये बहुत ही अच्छा एक तरह से आप बोल सकते हो कि एक सोर्स की तरह काम करेगा जिससे हम लोग डिजिटल एजुकेशन को रूरल इंडिया में प्रमोट कर सकते हैं। ठीक है, सेकेंड पॉइंट आप देख सकते हैं यहाँ पे कि यहाँ पे एक टारगेट भी है कि सिक्स करोड़ रूरल हाउस होल्ड्स को डिजिटली लिटरेट बनाना है। ठीक है, तो यह भी एक टारगेट हो गया, तो इसको भी ध्यान रख सकते हैं। इसके अलावा जो नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे बताया जा रहा है कि यहाँ पे बोला गया है कि इक्विटेबल ज्योग्राफिकल रीच को एक तरह से हम लोगों को इंश्योर करना है। अब यह इक्विटेबल ज्योग्राफिकल रीच का मतलब हो गया कि जो भी एरिया में हम लोग चाहते हैं, पैन इंडिया अगर है ये, तो पैन इंडिया में हम चाहते हैं कि सभी जगह इक्वल एक तरह से डिजिटल लिटरेसी हो, ऐसा ना हो कि किसी एरिया में ज़्यादा हो और किसी एरिया में कम हो। तो यहाँ पे इसीलिए बोला गया है कि ढाई लाख जो है, ढाई लाख ग्राम पंचायत को रीच करने का काम किया जाएगा। और इसमें वही बताया जा रहा है कि जो एवरेज रजिस्ट्रेशन होना चाहिए तो 200 टू 300 कैंडिडेट्स एवरेज होना चाहिए हर ग्राम पंचायत में। ठीक है, तो आप इसको ध्यान रखिएगा। इसके अलावा हम लोग नेक्स्ट पॉइंट देख सकते हैं यहाँ पे, तो डिजिटल लिटरेट लिटरेट पर्सन के बारे में बोला गया है कि वो क्या कर सकता है। तो जो, जो भी डिजिटल लिटरेट पर्सन होगा they would be able to operate computer, उनको कंप्यूटर ऑपरेट करना सिखाया जाएगा। और इसके अलावा जो डिजिटल एक्सेस डिवाइसेज हैं जैसे टैबलेट हो गया, स्मार्टफोन्स हो गया, इनका ऑपरेशन भी सिखाया जाएगा। अब ये ऑपरेशन जो सीखेंगे इससे क्या करेंगे वो, तो ईमेल्स को सेंड रिसीव कर सकते हैं, इंटरनेट को ब्राउज कर सकते हैं, जितने भी गवर्नमेंट सर्विसेज है उनको एक्सेस कर सकते हैं, जैसे आधार बनाना हो गया, पैन कार्ड बनाना हो गया। और इसके अलावा यहाँ पे आप कह सकते हो कि इन्फॉर्मेशन को सर्च भी कर सकते हैं, इवन कैशलेस ट्रांजेक्शन का प्रमोशन भी इसी आप कह सकते हो पीएमजी दिशा के थ्रू हो सकता है। और इसके अलावा बताया जा रहा है कि इसमें होगा क्या कि जो भी आ, मतलब जो यूज़ है IT का, उसको यूज़ करके हम लोग पार्टिस एक्टिव एक्टिवली पार्टिसिपेशन करवा सकते हैं रूरल इंडिया के लोगों द्वारा नेशनल बिल्डिंग में। ठीक है, कि नेशनल बिल्डिंग का जो नेशनल बिल्डिंग का जो प्रोसेस है उसमें हम लोग रूरल इंडिया के लोगों से एक्टिवली पार्टिसिपेट करा सकते हैं यूजिंग दिस IT feature. ठीक है।
आखिरी पॉइंट यहाँ पे देख सकते हैं जो सेकंड लास्ट पॉइंट है, यहाँ पे बताया जा रहा है कि डिजिटल फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन को सिटीजन्स में प्रमोट करने के लिए यह स्कीम को भी बनाया गया है। अब फोकस ऑब्वियसली यहाँ पे है कि अगर लोगों को एजुकेट किया जाएगा तो वो फिर आगे बढ़ के उस, उसको और भी ज़्यादा यूज़ करेंगे, ठीक है। और आखिरी पॉइंट जो है यहाँ पे बताया गया है कि इसमें आधार नंबर को bank account of the beneficiary में सीडिंग किया जाएगा। ऑब्वियसली ये एक तरह से जो होता है ब्लैक, एक तरह से आप कह सकते हो जो डुप्लीकेशन होता है उसको ख़त्म करने का काम यह करेगा। और इवन जो करेक्ट बेनिफिशियरीज हैं उनके पास जो फैसिलिटीज़ है वो प्रोवाइड हो, उसका भी काम यह करेगा। अब यहाँ पे इसके अलावा क्या होगा कि यह जो एक तो हो गया बैंक अकाउंट में सीड करने का काम हो गया, तो इससे ऑब्वियसली डुप्लीकेशन और जो आ, मतलब चोरी चकारी होती है वो सब चीज़ें नहीं होंगी। और इसके अलावा ऑनलाइन गवर्नमेंट सर्विसेज जो हैं जैसे फॉर एग्जांपल रेलवे टिकट की booking, passport application, PAN card application, तो ये सब भी किया जा सकेगा। और यहाँ पे बताया जा रहा है कि इससे होगा क्या, तो सिटीजन्स जो है वो टेक्नोलॉजी को लेवरेज करके गवर्नेंस में एक्टिवली पार्टिसिपेट कर पाएंगे। तो हमने सारे स्कीम्स को एक तरह से कवर कर लिया है इसमें, और डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के अंदर में जितने भी स्कीम्स थे उसको देख लिया, और डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन वो हम लोगों ने लास्ट वीडियो में ही कवर कर लिया था। तो अब हम लोग जल्दी से चलते हैं और हम लोग कोशिश करते हैं कि यह जो स्कीम है, स्कीम का सीरीज़ है, इसको जल्दी जल्दी से निपटाने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नया जो मिनिस्ट्री है उसको उठाएंगे, और इसके पहले हम लोग पहले क्वेश्चन को देख लेते हैं इस वीडियो में जो क्वेश्चन है उसको, और उसके बाद हम लोग फिर इस वीडियो को रैपअप करेंगे। तो इस वीडियो का जो हमारा क्वेश्चन रहेगा वो ऐसे है, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं। पहला स्टेटमेंट है digital advancement of rural post office for a new India that is DARPAN is aimed at realising financial inclusion of unbanked rural population, ठीक है। और दूसरा स्टेटमेंट है Sampoorna Bima Gram Yojana aims to provide affordable life insurance services to people living in rural areas of the country through the postal network, ठीक है। अब इन दोनों स्टेटमेंट के बेसिस पे आपको करेक्ट स्टेटमेंट को चुनना है, ठीक है। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और हो सके तो एक्सप्लेनेशन भी ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग इस पर्टिकुलर वीडियो को रैप अप करते हैं। तो अब पिछली वीडियो में जिन लोगों ने करेक्ट आंसर दिया है उनके नाम मैं बता देता हूं आपको, राम, मिशी, किरण, साधना, स्वेक्षा, नेहा, प्रियंका और गेट्सी। राम को मैं thank you बोलना चाहूँगा, बहुत दिनों बाद उन्होंने कमेंट किया है, so thank you so much Ram, आप वापस से आए और आपने कमेंट किया और आपने आंसर भी किया है। और इसके अलावा मैं स्पेशल मेंशन करना चाहूँगा अमन, जैन, साक्षी, स्वाति, राजीव और हेम प्रकाश का। तो थैंक यू सो मच, आप लोगों ने एक्स्ट्रा कमेंट किया और ये मुझे बहुत अच्छा लगा। इससे ऑब्वियसली मेरा मोटिवेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ता है और मेरा कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है कि एटलीस्ट बहुत सारे लोग देख रहे हैं तो अच्छा लगता है। तो चलिए आप लोग इसी तरह से कमेंट करते रहिए, इसी तरह से वीडियो को लाइक करते रहिए और सब्सक्राइब भी कर लीजिए हमारे चैनल से, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा तो जिससे आपको नोटिफिकेशन जो है वीडियो अपलोड होते ही तुरंत से चली जाए। तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और कोशिश मैं करूँगा कि अब से थोड़ी वीडियो को मतलब थर्टी फोर्टी मिनट्स का बनाने का, जिससे एक वीडियो में ही सब कुछ कवर हो जाए। तो चलिए मिलते हैं अब। So thank you so much for watching, stay safe and study hard.